नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime tv और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान अजमानी। तो यूपी में निवेश का महाकुंभ, अभी तक निवेशकों ने जो भी निवेश यूपी में किए हैं अब उसको धरातल पर लाने की तैयारी में है योगी सरकार। ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आगाज हो चुका है। अब से थोड़ी ही देर बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ground breaking ceremony में शिरकत करते हुए नजर आएँगे। सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। एयरपोर्ट से लेकर इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान तक जगह-जगह तकरीबन पर 10 से 12 पंडाल लगाए गए हैं। और ये देखिए अलग-अलग तस्वीरें जिसका हमने जिक्र किया वो लगातार Prime tv अपने दर्शकों तक पहुँचा रहे हैं, जहाँ यूपी की संस्कृति की झलकियाँ सड़कों पर देखने को मिल रही हैं। अलग-अलग शैलियों में नृत्य प्रस्तुत किया जा रहा है और कुछ इन्हीं तस्वीरों के साथ मेहमानों का भी स्वागत किया जा रहा है। 14 मंच, 22 पंडाल और 350 कलाकार प्रस्तुति करते हुए यूपी की राजधानी लखनऊ की सड़कों पर नजर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुँचने वाले हैं और सूबे के मुखिया सीएम योगी आदित्यनाथ उनका स्वागत करेंगे। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल इस कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। इसके साथ ही रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और साथ ही लखनऊ के सांसद भी इस कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। तो जब ये निवेश धरातल पर उतरेगा तो लगातार ये दावा किया जा रहा है कि युवाओं के लिए रोजगार के बड़े और व्यापक अवसर पैदा होंगे। और ये भी कहा जा रहा है कि 2024 के चुनाव से पहले युवाओं को साधने के लिए ही ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आयोजन किया गया है। तो इस ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी पर विपक्षी दल लगातार bjp पर हमलावर भी नजर आए, लेकिन फिलहाल लखनऊ पूरी तरीके से सजकर तैयार हो चुका है। मेहमानों के पहुँचने का सिलसिला शुरू हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी अब से थोड़ी ही देर बाद इस कार्यक्रम में शिरकत करने वाले हैं। और लखनऊ की सड़कें बैनर्स पोस्टर से पूरी तरीके से पटी हुई हैं और 14 स्टेज बनाए गए हैं एयरपोर्ट से लेकर इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान तक, और इन 14 ही स्टेजों पर अलग-अलग नृत्य हो रहे हैं। एयरपोर्ट पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम है। लोक नृत्य और सांस्कृतिक कार्यक्रम राजधानी लखनऊ की सड़कों पर देखने को मिल रहे हैं। चप्पे चप्पे पर पुलिस बल की नजर है, सुरक्षा के व्यापक इंतजाम है और अब बस पीएम का इंतजार है। ये चार अलग-अलग तस्वीरें हैं जो Prime tv लगातार अपने दर्शकों तक पहुँचा रहे हैं कि कैसे लखनऊ पूरी तरीके से सजकर तैयार हो चुका है। एक तस्वीर है जहाँ एयरपोर्ट पर सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं, लोक नृत्य की प्रस्तुति की जा रही है, चप्पे चप्पे पर नजर बनाए हुए हैं पुलिसकर्मी। पूरे लखनऊ को इस वक्त छावनी में तब्दील कर दिया है। जगह जगह बैरिकेडिंग भी लगाई गई है, डाइवर्जन्स किए गए हैं ताकि जो भी मेहमान देश और विदेश से आज इस ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में पहुँच रहे हैं उनको परेशानियों का सामना ना करना पड़े।
तो 10 करोड़ के 14,619 परियोजनाओं की आज शुरुआत होने वाली है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इस कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे और देश और दुनिया के करीब पचास हजार मेहमान इस वक्त लखनऊ में मौजूद है। और कहा जा रहा है कि देश और विदेश से बड़े-बड़े उद्योगपति आज इस ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में मौजूद हैं और उम्मीद की जा रही है कि ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के जरिए 33.5 लाख से ज्यादा रोजगार मिल सकेंगे। तो GBC-4 का शुभारंभ और निवेश का आरंभ 10 लाख करोड़ की परियोजनाओं की शुरुआत होगी। मोबाइल असेंबल यूनिट के लिए 170 करोड़ का निवेश किया गया है, जिसको धरातल पर लाया जाएगा। मेडिकल डिवाइस वेलनेस सेंटर स्थापित होंगे। ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में यीडा के पास 103 प्रतिशत से ज्यादा का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। केंद्र और अन्य राज्यों के बावन मंत्री भी इस ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में हिस्सा लेंगे। पच्चीस हजार अतिथियों के बैठने की व्यवस्था भी आज लखनऊ में की गई है। और आज से शुरू हुआ ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का यह कार्यक्रम 22 फरवरी तक यूँ ही जारी रहेगा और एआई से खुलेंगे यूपी में नए द्वार। चित्रकूट अमेठी में फूड प्रोसेसिंग लगाया जाएगा और इसके साथ ही 10 लाख करोड़ से ज्यादा के निवेश का जो प्रस्ताव है आज उसको धरातल पर लाया जाएगा और तकरीबन 14,619 परियोजनाओं का शुभारंभ होगा और उम्मीद की जा रही है कि लाखों युवाओं को रोजगार ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के बाद मिलने वाला है। और इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान जहां पर इस कार्यक्रम का आयोजन होना है वहां आसपास के बिल्डिंग्स पर कमांडोज की तैनाती की गई है। ये इलाका नो फ्लाइंग जोन घोषित कर दिया गया है। वही लाजमी है कि अगर चुनाव से पहले कोई भी कार्यक्रम होगा तो उस पर राजनीति होनी तय है। ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी पर भी अखिलेश यादव ने तंज कसते हुए कहा कि वोट चाहिए इसलिए ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हो रही है। अगर सूबे के मुखिया और देश के प्रधानमंत्री को युवाओं की इतनी ही चिंता थी तो ये ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी पहले क्यों नहीं हुई? ये तमाम बड़े आरोप लगाए गए हैं सरकार पर, भाजपा सरकार पर। लेकिन देखिए ये चौथी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी है। इससे पहले भी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी और समिट्स का आयोजन हुआ है। इस दौरान कितना गुना निवेश बढ़ा है ग्राफिक्स के जरिए ये आपको बताते हैं। जो पहला समिट हुआ था उसमें 14.28 लाख के एमओयू हस्ताक्षर हुए थे उसमें, और जुलाई 2018 में पहली बार ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आयोजन यूपी में हुआ था। इकसठ हजार सात सौ से ज्यादा की इक्यासी परियोजनाओं की शुरुआत हुई थी और जुलाई 2019 में दूसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई थी।
और सड़सठ हजार दो सौ दो करोड़ की 290 परियोजनाओं की शुरुआत हुई थी और जून 2022 में तीसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आयोजन भी भाजपा के शासनकाल में हुआ। इस दौरान अस्सी हजार करोड़ की करीब 400 परियोजनाओं की शुरुआत हुई और फरवरी 2018 में पहला यूपी इन्वेस्टर समिट हुआ, जिसके बाद से लगातार इन्वेस्टर्स को रिझाने के लिए समिट्स का आयोजन हो रहा है। और जब पहला समिट हुआ था तो उसमें 4.28 लाख की परियोजनाओं पर एमओयू हस्ताक्षर हुए थे। जुलाई 2018 में पहली बार ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई थी और आज चौथी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में निवेश लगातार बढ़ता जा रहा है। जुलाई 2019 में दूसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई थी और लगातार ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के जरिए जो भी एमओयू पर हस्ताक्षर हुए हैं उनको धरातल पर उतारने की तैयारी है और धरातल पर उतारने के लिए ये चौथी बार ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आयोजन हो रहा है। और 10 लाख करोड़ के 14,619 परियोजनाओं का शुभारंभ होगा, जिससे प्रदेश के युवाओं को रोजगार मिलेगा, जिसके लिए लखनऊ तैयार हो चुका है। लगातार हम ये अलग-अलग तस्वीरें दिखा रहे हैं। लखनऊ के अलग-अलग चौराहों की तस्वीरें हैं, जहां एयरपोर्ट से लेकर इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान तक ही महज 14 मंच लगाए गए हैं, 22 मंडल और 350 जो कलाकार हैं वो प्रस्तुति देते हुए इन मंचों पर नजर आ रहे हैं। अलग-अलग शैलियों में ये नृत्य प्रस्तुत किए जा रहे हैं। और बस अब से थोड़ी ही देर बाद का वो समय होगा जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुंच जाएंगे। लगातार कमांडोज की तैनाती की गई है। इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान के आसपास जितनी भी बड़ी बिल्डिंग्स हैं उस पर कमांडोज की तैनाती की गई है। तो साफ और मोटे-मोटे तौर पर यह कहा जाए कि लखनऊ को पूरी तरीके से छावनी में तब्दील कर दिया गया है। छावनी में तब्दील हो चुकी है लखनऊ, क्योंकि अब पुलिस प्रशासन अलर्ट हो चुका है और कहा जा रहा है कि बस अब से थोड़ी ही देर बाद का वो समय होगा जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। इस वक्त कलीम हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। कलीम, देखिए, अब कहा जा रहा है कि थोड़ी ही देर बाद कब से वो समय होगा जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में शिरकत करेंगे और कितना वक्त शेष है? कलीम।
देखिए मुस्कान जी, जिस तरीके से बात की जाए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के, तो उनके लखनऊ के आगमन को लेकर के पुलिस फोर्स पूरी तरीके से अलर्ट हो चुकी है, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि कुछ ही क्षण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आईजीपी पहुंचेंगे, जहां पर उनके द्वारा जो 10 लाख करोड़ का जो निवेश था उसकी बुनियाद रखी जाएगी और इसके साथ ही ब्रेकिंग सेरेमनी की शुरुआत की जाएगी। उस दौरान जो जो शिलान्यास और लोकार्पण करना है कई परियोजनाओं का, उसको लेकर के पूरी तरीके से तैयारियां हो चुकी है। हमारे पीछे की आप तस्वीरें साफ तौर से देख रहे हैं मुस्कान जी की पुलिस फोर्स किस जिस तरीके से अलर्ट हो चुकी है, उसको लेकर के साफ तौर से ये कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री का जो लखनऊ का आगमन है वो आगमन हो चुका है। वो अपने स्थान आईजीपी को लेकर के पूरी तरीके से प्रस्थान जो कर रहे हैं, क्योंकि इस दौरान अगर बातचीत की जाए तो यहाँ आईजीपी पर लगभग जो देश दुनिया के करीब पाँच हजार जो मेहमान हैं वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं। वीआईपीओ की अगर बात की जाए, वीआईपी यहाँ पर पहुँच चुके हैं, वो यहाँ पर जिस तरीके से आईजीपी पर पहुँचे हुए हैं, वहाँ पर अब जो इंतजार हो रहा है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वहाँ पर इंतजार हो रहा है, क्योंकि उस वो इंतजार कुछ ही क्षणों में खत्म भी होगा, क्योंकि जिस तरीके से वो लखनऊ पहुँचे हैं और लखनऊ से अब आईजीपी की तरफ जो उनका प्रस्थान है वो भी उस चीज को लेकर के पूरी तरीके से अलर्ट मोड की तस्वीरें साफ तौर से आपके सामने नजर आ रही, क्योंकि जिस तरीके से कहा जा रहा है कि 10 लाख करोड़ के जो प्रोजेक्ट का शुभारंभ आज करेंगे और उनके साथ ही आज के दिन यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी साथ में मौजूद रहेंगे।
हम्म।
इस दौरान जो यहाँ की जो सुरक्षा व्यवस्था है वो भी पूरी तरीके से मजबूत की गई और मजबूत।
ठीक है, देखिए कलीम, आपके पीछे की तस्वीरें हम देख पा रहे हैं, पुलिस सक्रिय हो चुकी है और तस्वीरों में देखकर ये समझ आ रहा है कि कभी भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुँच सकते हैं इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान, लेकिन इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में जो मेहमान है, उद्योगपति है, वो पहुँच चुके हैं। और कौन-कौन से नेता इस कार्यक्रम में अभी तक मौजूद है? क्या सूबे के मुखिया सीएम योगी आदित्यनाथ, आईजीपी पहुँच चुके हैं या फिर वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ही साथ आएँगे?
देखिए मुस्कान जी, जिस तरीके से बात की जाए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जो योगी आदित्यनाथ जो सीएम है वो उनके साथ ही आने की जो बात कही जा रही है, क्योंकि अभी संभल में जिस तरह से सुबह प्रोग्राम हुआ था उस प्रोग्राम के बाद जो लखनऊ की अगर बात किया तो लखनऊ में वो साथ रहेंगे।
हम्म
और लखनऊ के जो वीआईपी गेस्टों की बात की जाए, फिर चाहे अडानी ग्रुप की बात की जाए, रिलायंस ग्रुप की बात की जाए, ये सभी लोग लखनऊ के आईजीपी पर पहुंचे हुए हैं। क्योंकि जिस तरीके से जी ट्वेंटी की अगर बात की जाए, जी ट्वेंटी में जो दस लाख करोड़ का जो निवेश हुआ था उस निवेश की आज जो बुनियाद रखी जाएगी, जिससे बेरोजगारों को रोजगार मिलने की जो बात कही जा रही है वो रोजगार मिलेगा, उसको लेकर के जो पूरी तैयारियाँ हैं उसका जो शिलान्यास और लोकार्पण भी होगा, क्योंकि आज उसके साथ साथ जो बुनियाद रखी जाएगी उसके साथ साथ कई परियोजनाओं का भी आज शुभारंभ करेंगे। उसी चीज को लेकर के प्रधानमंत्री लखनऊ में उपस्थित हो रहे हैं और राजधानी लखनऊ में ये बड़ा प्रोग्राम है, क्योंकि जिस तरीके से बात की जाए जी ट्वेंटी हुआ था, जी ट्वेंटी के बाद ये एक बड़ा प्रोग्राम है और आज का दिन है जो इस दिन की गवाही दे रहा है कि जिस तरह से जी ट्वेंटी के दौरान दस लाख का निवेश हुआ था और दस लाख करोड़ का उसका आज जो बुनियाद रखी जा रही है उसकी आज का दिन भी गवाही दे रहा है और उसी चीज की गवाही को लेकर के तस्वीरें आपको साफ तौर से बता रही हैं कि उसी तस्वीरों को लेकर के पूरी तरीके से जो अलर्ट पर है वो अलर्ट रखा है, क्योंकि यहाँ पर प्रधानमंत्री कुछ ही क्षणों में बस पहुँच सकते हैं, क्योंकि जो उनके लखनऊ आगमन को लेकर के जो तैयारियाँ आपको साफ तौर से दिख रहा होगा पूरी तरीके से रास्ता रोका गया है।
बिल्कुल, देखिए कलीम, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब आईजीपी आएँगे तो इस एरिया को, इस जोन को नो फ्लाइंग जोन फिलहाल घोषित कर दिया गया है और तस्वीरों को देखकर यह कहा जा सकता है कि पूरी तरीके से लखनऊ को छावनी में तब्दील कर दिया गया है।
मुस्कान जी
और क्या कुछ सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं और किस तरीके से चप्पे चप्पे पर निगरानी रखी जा रही है कलीम?
हाँ देखिए मुस्कान जी, जिस तरीके से बात की जाए प्रधानमंत्री के लखनऊ आगमन को लेकर के जो सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि सुरक्षा को लेकर के साफ तौर से जो अगर अधिकारियों की बात की जाए आईपीएस अधिकारियों की, तो लगभग आठ जो आईपीएस अधिकारी हैं वो तैनात किए गए हैं। अगर उनके नीचे एडिशनल एसपीओ की बात की जाए तो उसमें बारह संख्या दी गई है और अगर उसके नीचे एसीपी रैंक के अधिकारियों की बात की जाए तो इकतीस एसीपी रैंक के जो अधिकारी हैं वो लगाए गए हैं।
हम्म
लेकिन इसके साथ साथ अगर सड़क सुरक्षा की बात की जाए तो लगभग जो पुलिसकर्मी जो लगाए गए हैं, पीएससी है, आरएफ की टीम लगाई गई है, इसके साथ ही एटीएस कमांडो को भी तैनात किया गया है, क्योंकि जिस तरीके से स्नाइपर्स की बात की जाए, स्नाइपर्स भी पूरी तरीके से यहाँ पर तैनात किए गए हैं।
हम्म
जिस तरीके से जो लखनऊ में जो आईजीपी का जो काफिला निकलेगा आईजीपी की ओर प्रधानमंत्री का, उस दौरान किसी तरह की कोई भी चूक ना हो, उसको लेकर के जो बहुमंजिला इमारतें हैं उन इमारतों पर पूरी तरीके से जो स्नाइपर्स हैं वो तैनात हैं। और सड़क पर जो इर्द गिर्द जो लोग घूमते हैं उनको भी साफ तौर से हटा दिया गया, रास्ता पूरा बंद किया गया, क्योंकि जिस तरीके पुलिस की छावनी की अगर बात की जाए, पुलिस पूरी तरीके से छावनी में तब्दील कर दी गई है। छावनी में तब्दील करने के पीछे जो वजह है कि किसी तरह की जो चूक है वो ना देखने को मिले। इसके साथ ही अगर आईजीपी की अगर बात करें तो आईजीपी के अंदर जब लोग प्रवेश करते हैं,
बिल्कुल, देखिए कलीम, आज से ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आगाज हो रहा है और इस आगाज में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद रहेंगे। चूँकि ये सेरेमनी 22 तक चलेगी तो इन अलग-अलग दिनों में क्या अलग-अलग कार्यक्रम होंगे? जी कलीम।
हाँ देखिए फिलहाल जिस तरीके से आज की बात की जाए 19 तारीख को, क्योंकि 19 तारीख को यहाँ पर जिस तरीके से यूपी में प्रधानमंत्री योगी आदित्यनाथ उपस्थित हुए हैं और लखनऊ में जिस तरीके से मौजूद हुए हैं, क्योंकि आज के दिन जिस तरीके से जो बुनियाद रखी, रखी जानी है, इसके साथ ही कई परियोजनाओं का जो लोकार्पण भी होगा, उससे कहीं ना कहीं जो रोजगारों की अगर बात की जाए, क्योंकि आवास विकास हो गया, एलडीए हो गया, इन सभी को भी उसमें जो है एक निवेश जो हो रहा है, उससे जो जो योजनाएं शुरू होंगी उन योजनाओं का पूरी तरीके से लाभ देने की जो बात है वो देखा देखा जा रहा है।
हम्म हम्म
क्योंकि जिस तरीके से आज संभल में अगर बात की जाए, मंदिर जिस तरीके से पहुंचे थे, वहां पर पूजा पाठ हुई, उसके बाद अब लखनऊ की जो बात की जाए, लखनऊ जिस तरीके से आ रहे हैं तो लखनऊ में भी कई परियोजनाओं का जिस तरीके से शिलान्यास होगा तो लाभ देने की जो बात कही जा रही है, बेरोजगार युवाओं को रोजगार जो देने की बात की जा रही है, वो भी कहीं ना कहीं जो कंपनियां थी वो जो जिस तरीके निवेश की, यहाँ पर जो कंपनियां खुलेंगी उन कंपनियों में निवेश की पूरी जो बात है वो देखने को मिल सकती है। मुस्कान जी।
बिल्कुल, देखिए नई नई कंपनीज लगेंगी और कहा जा रहा है लाखों युवाओं को रोजगार मिलेगा, लेकिन चुनाव से पहले अगर कार्यक्रम कोई भी हो तो उस पर सियासत लाजमी है। अखिलेश यादव ने तो साफ तौर पर कह दिया है कि ये सिर्फ युवाओं को रिझाने जैसा है, ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी छह महीने पहले भी हो सकती थी। और विपक्षी दलों की तरफ से आज क्या प्रतिक्रिया आई है सेरेमनी को लेकर?
हाँ देखिए अगर विपक्षियों की बात की जाए तो विपक्षी लगातार तो इस मामले को लेकर के निशाना साधते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अगर रोजगार को लेकर के जिस तरीके से अगर विपक्ष की बात की जाए सपा प्रमुख अखिलेश यादव की, तो अखिलेश यादव ने भी कई तंज कसे हैं, क्योंकि तंज कसने की अगर बात की जाए, उन्होंने जिस तरीके से बेरोजगार जो युवा है जिस तरीके से लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, फिर चाहे यूपी एक सौ बारह की महिलाओं की बात की जाए या फिर इको गार्डन में जो अभ्यर्थी हैं वो प्रदर्शन करते जो नजर आ रहे हैं, या फिर यूपी ट्रिपल एस सी के अभ्यर्थियों की बात की जाए, उन सभी युवाओं को लेकर के एक लंबा तंज, जिस तरीके से तंज विपक्ष ने सरकार पर निशाना साधते हुए साफ तौर से तंज कसा, क्योंकि जो सेरेमनी हो रही है, सेरेमनी को जिस जो छह महीना पहले कहने की बात कही गई थी, क्योंकि जिस समय जी ट्वेंटी हुआ था, जी ट्वेंटी के बाद जो निवेश हुआ था जी ट्वेंटी में, उस निवेश को लेकर के जो कंपनियाँ लगानी लगाई जानी थी, इंडस्ट्रियाँ लगाई जानी थी, उसको लेकर के जो सरकार निशाना साधा है। फिलहाल जिस तरीके से अब जो चुनाव भी करीब है और चुनाव के दौरान जो सेरेमनी है, उन सभी चीजों को लेकर के विपक्ष पार्टियाँ लगातार निशाना साध रही हैं। फिर चाहे राहुल गांधी की बात की जाए या फिर अखिलेश यादव की बात की जाए या फिर मायावती की बात की जाए, इन सभी के
बिल्कुल ठीक है। देखिए कलीम, अभी की ताजा अपडेट ये है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लखनऊ तो पहुँच चुके हैं और कितना समय बाकी है उनके डेस्टिनेशन पर पहुँचने में?
देखिए फिलहाल जिस तरीके से डेढ़ बजे का जो प्रोग्राम रखा गया था, एक बज के तीस मिनट का, फिलहाल एक अट्ठावन हो गया, तो यानी कि ये जरूर कहा जाए क्योंकि जो पांच हजार जो वीआईपी हैं वो वहां पर पहुंच चुके हैं, देश दुनिया से जो लोग पहुंच रहे थे वो लोग पहुंचे हुए हैं। इसके साथ ही अब केवल और केवल जो इंतजार हो रहा है वो प्रधानमंत्री का, क्योंकि प्रधानमंत्री लखनऊ तो पहुंच चुके हैं, अब कुछ ही क्षणों में यह इसी रास्ते से वो गुजरते हुए भी नजर आएंगे, क्योंकि पुलिस फोर्स आप देख रहे हैं ये उसी पर पूरा पहरा लगा हुआ है, क्योंकि इसी रास्ते से प्रधानमंत्री का जो पूरा काफिला है वो निकलेगा और इसी रास्ते से कुछ ही चंद कदम की दूरी पर जो इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान है वहां पर यह पूरा प्रोग्राम होना है। और वहां पर अगर तस्वीरों की बात की जाए तो सड़क का जो की जो सुरक्षा है वो आरएफ के हवाले की गई, क्योंकि आरएफ के साथ साथ जो पीएससी है और स्थानीय पुलिस है और जो जिस तरीके से जो एटीएस कमांडो है वो पूरी तरीके से वहां पर मुस्तैद है। क्योंकि आईजीपी के अंदर की अगर बात की जाए तो आईजीपी के अंदर जो प्रवेश किया जाएगा तो उस प्रवेश के दौरान अगर बात की जाए तो वहां पर जो लेयरें बनाई गई हैं, यानी कि अगर गेट से एंट्री की बात की जाए कि कोई भी आम जनमानस जैसे वहां पहुंचता है तो बिना पास के फिलहाल एंट्री नहीं मिलेगी। जो वीआईपी भी गेस्ट पहुंच रहे हैं, वीआईपी गेस्टों के पास जो पास है, यानी कि अगर एक आदमी के पास है उसके साथ तीन आदमी जा रहे हैं तो उनको भी रोका जा रहा है। फिलहाल वहां की जो सुरक्षा की बात की जाए, वहां पे सुरक्षा के खास इंतजाम किए गए हैं। अगर हम अपने कैमरामैन से थोड़ी सी एक तस्वीर कहेंगे यहाँ पर जो बहुमंजिला इमारतों की, तो बहुमंजिला इमारतों की जो तस्वीरें आपको दिखाएंगे, क्योंकि बहुमंजिला इमारतों से जो लोग झांकते हुए भी नजर आ रहे हैं उनको भी साफ तौर से किनारे किया जा रहा है। यानी कि अगर हम बात की जाए, क्योंकि जहां पर हम खड़े हैं वो एल्डिको चैम्बर की जो तस्वीर है, वो एल्डिको चैम्बर की हम तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर जिस तरीके से लोग एक जगह इकट्ठा हैं तो उनको भी साफ तौर से हटाया जा रहा है, तो यहाँ पर भी पुलिसकर्मी जो तैनात है वो आसपास नहीं भटकने दे रहे हैं। यानी कि अगर बात की जाए छतों से जो लोग झांक रहे हैं उनको भी हटाया जा रहा है, क्योंकि ऊपर भी जो एटीएस के कमांडो हैं वो पूरी तरीके से जो सुरक्षा के मद्देनजर वहां पर मौजूद हैं, क्योंकि उनको स्नाइपर्स के रूप में जो बहुमंजिला इमारत है वहां पर खड़ा किया गया है कि किसी तरह की कोई भी सुरक्षा में चूक ना हो और किसी तरह की कोई भी अराजकता ना फैल पाए। उन सभी चीजों पर लगातार निगाह पुलिस बनाए हुए है।
बिल्कुल ठीक है, सभी जगहों पर पुलिस लगातार निगाह बनाए है, सीसीटीवी से निगरानी की जा रही है, देश विदेश से जो मेहमान थे वो भी पहुंच चुके हैं, लेकिन वो बड़े बड़े उद्योगपति कौन से हैं कलीम जो इस वक्त इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान के अंदर मौजूद है?
देखिए, अगर उद्योगपतियों की बात की जाए तो इस मामले को लेकर के जो अडानी ग्रुप है, उस अडानी ग्रुप की जो बात कही जा रही है, अडानी ग्रुप भी वहां पर पहुंच रहा है। अडानी ग्रुप के साथ साथ जो कई ऐसी कंपनियां, रिलायंस रिलायंस कंपनी की, की बात की जाए वो भी वहां पर पहुंचे हैं। रिलायंस कंपनी की के, के साथ जो कई ऐसे उद्योगपति हैं जिन्होंने इस मामले में निवेश किया। इसके साथ ही जो बाहर की अगर बात की जाए विदेशों की कंपनी, वो भी विदेशों की कंपनी के भी कई ऐसे मेंबर यहाँ पर पहुंचे हैं जो इस निवेश के दौरान जो बुनियाद रखी जा रही है उस बुनियाद में जो इंडस्ट्रियां यहाँ लगेंगी उन इंडस्ट्रियों का किस तरीके से शुभारंभ होगा, कैसे युवाओं से सीधा संवाद होगा, कैसे रोजगार को लेकर के जिस तरीके से अगर बात की जाए अभी हाल ही के दिनों की,
बिल्कुल ठीक है, लेकिन देखिए कलीम, अगर उद्योगपतियों की बात करें तो अडानी और अंबानी लाजमी है कि ये दोनों ही देश के बड़े उद्योगपतियों में से एक है और साथ ही अगर कहा जाए विश्व के भी बड़े उद्योगपतियों की सूची में इनका नाम शुमार है और ये लगातार राजनीति की भी धुरी रहे हैं क्योंकि अडानी अंबानी दोनों के ही नाम पर लगातार सियासत भी होती है। ऐसे में ये दोनों ही जो बड़े बिजनेसमैन हैं ये सबसे ज्यादा इन्वेस्ट यूपी के कौन से क्षेत्र में कर रहे हैं?
हाँ देखिए, फिलहाल अडानी की अगर बात की जाए, अडानी और अंबानी की, फिलहाल जिस तरीके से यहाँ पर कंपनियां लगेंगी उन कंपनियों के साथ साथ अगर बात की जाए बिजली विभाग की, क्योंकि बिजली विभाग के साथ का भी कई लाभ मिलेगा। और इसके साथ ही जो परियोजनाओं की अगर बात की जाए मुस्कान जी, परियोजनाओं को लेकर के जो निवेश हो रहा है तो उस निवेश को लेकर के आवास विकास की अगर बात की जाए उसको भी इसमें से जो बनेंगे। इसके साथ ही लखनऊ विकास प्राधिकरण की बात की जाए, इसके साथ ही यूपी के अलग अलग जिलों में जो इंडस्ट्रियां खुलने की बात की जा रही है, क्योंकि उनमें जो पैसा निवेश किया जा रहा है रोजगार को लेकर के, उसमें एक बड़ा बड़ी सहभागिता इनके द्वारा जो निभाने की जो बात की जा रही है, क्योंकि उद्योगपतियों के साथ जो पांच हजार यहाँ पर मेहमान पहुंचे हुए हैं वो सब जो इंडस्ट्रियां खुलेंगी उनका इंतजार कर रहे हैं। उन इंडस्ट्रियों में जो लोग रखे जाएंगे, यानी कि कर्मचारी जो रखे जाएंगे और उसको उसको लेकर के जिस तरीके से यहाँ पर लोगों से संवाद होगा उन सभी मामलों का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि अब फिलहाल कुछ क्षण और बचे हैं जो लखनऊ में प्रधानमंत्री का जो प्रोग्राम है वो शुरू होगा और उस शुरुआत के दौरान यहाँ पर प्रधानमंत्री फिलहाल लखनऊ में मुस्कान जी पहुंच चुके हैं और पहुंचने के दौरान कुछ क्षण का समय बचा है जो अब प्रधानमंत्री यहां पर पहुंच करके जो लोगों के बीच मेहमानों के पास पहुंचेंगे और उस दौरान जो शिलान्यास होगा वो भी एक तौर से देखने के लिए होगा। और इसके साथ ही जो मध्यांचल की बात की जाए, मध्यांचल कई ऐसे क्षेत्रों की अगर बात की जाए, कई क्षेत्रों में बिजली की जो सुविधाएं वो नहीं है, तो इन सभी चीजों का लाभ।
बिल्कुल ठीक है, लेकिन देखिए कलीम, ठीक है, आपसे थोड़ी देर बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुंच जाएंगे क्योंकि चहलकदमी पुलिसकर्मियों की हम देख पा रहे हैं कि कैसे वो लगातार पैनी नजर बनाए हुए हैं। लेकिन कलीम, एक बात और अहम हो जाती है, अब इस मुद्दे पर इसको राजनीति से जोड़ते हैं, चूंकि चुनाव नजदीक है और चुनाव से पहले कोई भी मुद्दा राजनीति के लिए बहुत बड़ा मुद्दा होता है, विपक्षी दलों ने इस पर भी निशाना साधा है, लेकिन कहा जा रहा है कि पश्चिमी यूपी पर सबसे ज्यादा इन्वेस्ट किया जा रहा है और सियासी लिहाज से अगर हम पश्चिमी यूपी की बात करें तो ये bjp के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि 2014 के परिणामों को पश्चिमी यूपी में दोहराने की चुनौती है bjp के पास। ऐसे में आखिर bjp बात करती है सबका साथ सबका विकास, लेकिन जब परियोजनाओं की बात आई तो सबसे ज्यादा आखिर पश्चिमी यूपी को ही क्यों दी गई परियोजनाएं?
देखिए, फ़िलहाल जिस तरीके से पश्चिमी यूपी की बात की जाए तो पश्चिमी यूपी को लेकर के जो अगर विपक्ष पार्टियों की बात की जाए, क्योंकि पश्चिमी यूपी में लगातार जो राहुल गांधी का अगर दौरे की बात की जाए, राहुल गांधी लोगों से साफ़ सीधा संवाद कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से जो उनकी भारत जोड़ो यात्रा पहले निकाली गई थी, वो पश्चिमी यूपी इससे होते हुए पूरी गुजरी थी।
हम्म।
और अगर अब अगर दूसरी जो यात्रा की बात की जाए, न्याय जोड़ो या, न्याय यात्रा, क्योंकि न्याय यात्रा में भी पश्चिमी यूपी से जो लोग हैं वो काफ़ी उनसे जुड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। और जिस तरीके से अगर सोशल मीडियाओं की बात की जाए तो सोशल मीडिया में जिस तरीके से परियोजनाओं की अगर बात की जाए तो परियोजनाओं को लेकर के भी साफ़ तौर से वहाँ पर जो किसानों को लेकर के या फिर जो आम जनमानस की अगर बात को, को लेकर के जो मुद्दे बेरोजगारी को लेकर के उठाए जा रहे थे वो पश्चिमी यूपी से काफ़ी देखने को मिल रहे थे। फ़िलहाल जो पश्चिमी यूपी एक ऐसा है क्योंकि वहाँ पर bjp को एक बार फिर से मज़बूत करने की जो बात है मज़बूत किया जाए, क्योंकि पश्चिमी यूपी में जो कांग्रेस है, कांग्रेस की सीट काफ़ी मज़बूत मानी जाती थी और वहाँ पर से जो अगर इस बीच चुनाव की अगर बात की जाए तो चुनाव में भी कई ऐसे दांव देखे गए थे जहाँ पर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी अपनी पैठ मज़बूत कर रही थी। और उसी तर्ज पर जो bjp की अगर बात की जाए पश्चिमी यूपी को लेकर के, तो पश्चिमी यूपी में काफी जोर जो परियोजनाओं के साथ साथ जो चुनाव की अगर बात की जाए तो उसको लेकर के भी काफी सक्रिय है।
बिल्कुल ठीक है, यानी कि साफ तौर पर कहा जाए कि पश्चिमी यूपी को bjp ने साधने के लिए ये तमाम जो बड़ी योजनाएँ हैं, इसकी बावन प्रतिशत की योजनाएँ जो है ये सिर्फ पश्चिमी यूपी को दी गई है। अब देखिए, लगातार लखनऊ सज धज कर तो तैयार हो चुका है, लखनऊ की सड़कों पर सांस्कृतिक कार्यक्रमों की झलकियाँ तो देखने को मिल रही हैं, लेकिन अब ये जो बड़े उद्योगपति है इनका जमावड़ा कितने दिनों तक रहने वाला है लखनऊ में?
हाँ देखिए, फ़िलहाल जिस तरीके से जो पांच हज़ार जो मेहमान पहुँचे हुए हैं वो फ़िलहाल आज की अगर तस्वीरों की बात की जाए, आज तो फ़िलहाल आईजीपी में, क्योंकि तीन दिनों तक ये पूरा प्रोग्राम जो रहेगा यूपी में, तो ज़ाहिर सी बात है कह सकते हैं जो निवेश करने जो कंपनियों के जो ऑनर आए हुए हैं, यानी कि बात की जाए जो मेहमान आए हुए हैं, वो मेहमान यहाँ पर लगभग तीन दिनों तक रहेंगे। और तीन दिनों तक जो पुलिस की सुरक्षा की बात की जाए तो सुरक्षा को लेकर के पुलिस के लिए भी एक बड़ा चैलेंज बना हुआ है, क्योंकि अगर चैलेंज की बात की जाए, क्योंकि जिस तरीके से वीआईपी मेहमानों को उनके आगमन तक ले जाना और उस आगमन से लेकर के जो कार्यक्रम स्थल है वहां तक पहुंचाना, ये एक जो चैलेंज है, क्योंकि ट्रैफिक व्यवस्था को लेकर के कई बार जो सवाल भी खड़े हुए थे, उन सभी सवालों के बीच जो एक चैलेंज मिला है उस चैलेंज को बखूबी निभाने के लिए जो लखनऊ पुलिस की अगर बात की जाए वो पूरी तरीके से इस मामले को लेकर के सड़कों पर उतरी हुई है। और सड़कों पर उतरने के साथ ही यहाँ की अगर तस्वीरों की लखनऊ की बात की जाए तो लखनऊ में आपने भी तस्वीरें साफ तौर से देखी है सुबह से कि किस तरीके से जो पुलिसकर्मियों को एयरपोर्ट से लेकर के आईजीपी तक पूरा लगाया गया, क्योंकि फिर चाहे आपकी अगर बात की जाए लोहिया पथ को लेकर के या फिर शहीद पथ को लेकर के, क्योंकि एयरपोर्ट पर जो वीआईपी मेहमान उतर रहे हैं उनको वहां सीधा जो अगर बात की जाए शहीद पथ से होते हुए सीधा आईजीपी तक जिस तरीके से लाया जाए तो हर जगह पर पुलिस पूरी तरीके से पेट्रोलिंग कर रही है। हेल्प डेस्क भी बनाई गई है कि अगर कहीं से कोई भी आपको असमंजस होता है, कुछ जानकारी लेनी है तो उस जानकारी को भी उनसे पूरी तरीके से हासिल करेंगे और उस जानकारी के बाद सीधा आपको पुलिस वहां तक पहुंचाएगी। तो इन सभी चैलेंजों के बीच जिस तरीके से तीन दिनों तक अभी मेहमान यहाँ यूपी में रहने वाले हैं, यूपी में तीन दिनों तक जो पूरा प्रोग्राम चलेगा उसके बाद जो निवेश होगा वो देखने, निवेश की जो बुनियाद है, वो जो इंडस्ट्रियां लगेंगी उसमें जो रोजगार मिलेगा वो एक अहम चीज रहेगा।
बिल्कुल ठीक है, धन्यवाद कलीम इस खबर पर हमारे साथ जुड़ते हुए तमाम तस्वीरें हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। तो देखिए, अब से थोड़ी देर बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में मौजूद रहेंगे, उद्योगपतियों को संबोधित करेंगे। इसके साथ ही यूपी में युवाओं को बड़ी सौगात कहा जा रहा है कि इस मंच से देते हुए वो नजर आएंगे। तो एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल्कि धाम की आधारशिला रखी है, तो वहीं दूसरी तरफ आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी युवाओं को एक बड़ी सौगात देते हुए नजर आने वाले हैं, क्योंकि यूपी में जो निवेश का महाकुंभ था, अब उस महाकुंभ को धरातल पर उतारने की तैयारी में है योगी सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के जो सपने हैं उसको साकार करते हुए नजर आने वाले हैं। तो ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लखनऊ पहुंच चुके हैं। किसी भी वक्त वो इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुंचने वाले हैं और 10 लाख करोड़ के 14,619 परियोजनाओं का आज वो शुभारंभ करते हुए नजर आएंगे। धरातल पर सभी परियोजनाएं आज उतर जाएंगी, इन परियोजनाओं पर काम होगा और इस परियोजनाओं के काम के शुरू होने के साथ ही अटकलें हैं कि लाखों युवाओं को रोजगार देने का काम भी इस ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के जरिए किया जाएगा। और इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में आपसे थोड़ी देर बाद कार्यक्रम की शुरुआत हो जाएगी, तो वहीं बड़े-बड़े बिजनेसमैन भी पहुंच चुके हैं। वहीं टोरेंट ग्रुप के एमडी जिनल मेहता ने इस कार्यक्रम के दौरान कहा कि यूपी में उनकी तरफ से तिरालीस हजार करोड़ का निवेश हो रहा है। दो बड़े प्रोजेक्ट को लेकर टोरेंट ग्रुप आए हैं। 150 मेगावाट का सोलर प्लांट है। लगातार यूपी की सरकार सोलर, सोलर प्लांट पर खास फोकस कर रही है। अयोध्या को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। ऐसे में टोरेंट ग्रुप का ये जो निवेश है ये यूपी के लिए कारगर और बहुत बड़ा साबित हो सकता है। इसके साथ ही वरुण ब्रेवरेज के मालिक रवि जयपुरिया ने कहा है कि वो प्रयागराज और गोरखपुर में प्लांट लगा रहे हैं और उन्होंने योगी सरकार की तारीफ करते हुए कहा कि योगी की सरकार में उद्यम के लिए यूपी में नए रास्ते खुल रहे हैं। और वहीं अगर हम बात करें मेदांता के चेयरमैन भी आज उस कार्यक्रम में मौजूद है, जिनकी तरफ से कहा गया कि मोदी योगी की सरकार कमाल कर रही है। मेदांता की नई ब्रांच वो खोल रहे हैं, लेकिन अभी उन्होंने कहा कि वो ये नहीं बताएंगे कि वो ये ब्रांच को खोल कहा रहे हैं, लेकिन अब यूपी में और नए मेदांता अस्पताल नजर आने वाले हैं। इसको लेकर एक पुख्ता जानकारी मेदांता के चेयरमैन ने दी है। लुलु ग्रुप के यूसुफ अली ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में इंडस्ट्रीज की ग्रोथ हो रही है, नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा मॉल बनाया है, लोगों को जॉब मिली है, यूपी सरकार ने बहुत सपोर्ट किया है, लॉ एंड ऑर्डर बहुत अच्छा है और नोएडा में लुलु ग्रुप के Yusuf Ali food processing plant भी लगाने वाले हैं। तो यूपी की बेहतर हो रही कानून व्यवस्था को लेकर भी लुलु ग्रुप के यूसुफ अली ने तारीफ की है और उन्होंने कहा है कि अब लुलु ग्रुप नोएडा में फूड प्रोसेसिंग प्लांट भी लगाने वाला है। तो देखिए, मेहमान पहुँच चुके हैं और तमाम जो बड़े-बड़े उद्योगपति है वो भी पहुँच चुके हैं, उनकी तरफ से जानकारी दी गई है। जैसे कि मेदांता के चेयरपर्सन ने साफ तौर पर यह कहा है कि वो मेदांता की और नई ब्रांच यूपी में खोलने वाले हैं, लेकिन अभी उन्होंने कहा है कि ये ब्रांचेस कहां-कहां होंगी इसको लेकर उन्होंने कोई जानकारी फिलहाल तो नहीं दी है, लेकिन जल्द ये जानकारी भी सामने आ जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से युवाओं को एक बम्पर सौगात दी जा रही है, जिनमें से एक बहुत महत्वपूर्ण कार्यक्रम आज यूपी की राजधानी लखनऊ में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के रूप में हो रहा है और ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के जरिए रोजगार की बहार आने वाली है, क्योंकि जब धरातल पर सभी परियोजनाएँ आएँगी, जब धरातल पर सभी फैक्ट्रियाँ लगेंगी तो उससे कहा जा रहा है सीधे तौर पर युवाओं को रोजगार मिलेगा, रोजगार के नए मौके पैदा होंगे। और आज जैसे जैसे मेहमान इस कार्यक्रम में पहुँचते रहे, उनकी तरफ से यह भी कहा गया कि यूपी की जो कानून व्यवस्था है वो दुरुस्त हो रही है और यही वजह है कि लगातार जो उद्योगपति है
हमारे पीछे आप साफ तौर से देख रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पर जो प्रधानमंत्री का जो काफिला है वो भी अब निकल ही रहा है, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पर आप पूरा देखते हुए, क्योंकि राज्यपाल के साथ सीएम और प्रधानमंत्री यहाँ से साफ तौर से गुजर रहे हैं, क्योंकि ये काफिला सीधा आईजीपी पहुँच रहा है, जहाँ पर ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का जो पूरा तरीके से जो आयोजन है उस आयोजन में साफ तौर से यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। प्रधानमंत्री का जो काफिला है वो भी पहुँच रहा है और अभी जो आगे की जो तस्वीरें आपने देखी थी वो तस्वीरें पूरी तरीके से, ये सारी गाड़ियाँ जिस तरीके वीआईपी राज्यपाल, प्रधानमंत्री और इसके साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ वो सभी यहाँ पर पहुँचते हुए साफ तौर से आपको नजर आ रहे हैं, क्योंकि ये जो गाड़ियां का काफिला पहुँचा है ये वही तस्वीरें हैं, क्योंकि इसी रास्ते से पूरी तरीके से जो सीएम है वो प्रधानमंत्री ये आईजीपी फिलहाल पहुँचे हुए हैं।
चुका है और अब ये काफिला सीधा इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में रुकेगा। कलीम
जी मुस्कान जी, जिस तरीके से अगर बात की जाए ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी को लेकर के, क्योंकि आपने अभी तस्वीरें जो साफ तौर से मेरे पीछे देखी थी, जो गाड़ियों का काफिला पहुँच रहा था, क्योंकि वो गाड़ियों का काफिला पूरी तरीके से राज्यपाल के साथ साथ अगर बात की जाए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की, तो उन्हीं के साथ जो प्रधानमंत्री की अगर बात की जाए वो भी इसी काफिले के बीच वहाँ पर पहुँच रहे हैं। क्योंकि अब जो सुरक्षा की बात कर रहे हैं पुलिस की, क्योंकि अभी जो और काफिला यहाँ से निकलना है उस काफिले का पूरी तरीके से इंतजार हो रहा है, क्योंकि आप गाड़ियों की तस्वीरें देखते जाइए, क्योंकि ये जो पूरा स्कॉट है, ये स्कॉट उसी चीज को लेकर के पूरी तरीके से सुरक्षा के बीच सभी को लेकर के जा रहे हैं।
ठीक है कलीम, वापस आपका रुख करेंगे, लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर लगातार आ रही है। तीन दिवसीय ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का उद्घाटन करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आने वाले हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 10 लाख करोड़ की चौदह हजार निवेश परियोजनाओं को आज धरातल पर उतारते हुए नजर आएँगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुँच चुके हैं। काफिला रवाना हो चुका है। लगातार कलीम ग्राउंड जीरो पर जुड़े हैं हमारे साथ, जिन्होंने काफिले की तस्वीरों को दिखाया कि किस तरीके से सुरक्षा के व्यापक इंतजाम के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुँच चुके हैं। तमाम उद्योगपति वहाँ पर मौजूद हैं और ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के चौथे संस्करण का आगाज आज होगा। सभी परियोजनाओं को धरातल पर उतारने का काम आज इस ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के जरिए किया जाएगा। तीन दिवसीय ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का उद्घाटन करने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुँच चुके हैं। सूबे के मुखिया सीएम योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी उनके साथ मौजूद रहे। अभेद किले में इस वक्त लखनऊ को तब्दील कर दिया गया है और फिलहाल अभी बड़ी खबर यही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुँच चुके हैं। कड़े सुरक्षा के बीच वो इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुँच चुके हैं। अब वो उद्योगपतियों से मुलाकात करेंगे और मुलाकात करने के साथ ही उद्योगपतियों को संबोधित करेंगे और ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के चौथे संस्करण का आज उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों होना है। 10 लाख करोड़ की चौदह हजार निवेश परियोजनाओं को आज सौंपते हुए नजर आएँगे प्रधानमंत्री जनता को और आज सभी परियोजनाओं को धरातल पर उतारने का काम किया जाएगा। तो निवेश के महाकुंभ को अब धरातल पर उतारने की तैयारी में है योगी सरकार और केंद्र सरकार लगातार सहयोग कर रही है। ये तमाम बड़े बातें भी सूबे के मुखिया सीएम योगी आदित्यनाथ की तरफ से भी कही गई हैं। तो अब से थोड़ी देर बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के चौथे संस्करण का शुभारंभ करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुँच चुके हैं और कहा जा रहा है कि जब ये ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के जरिए जो भी परियोजनाएँ हैं इसको धरातल पर उतारा जाएगा तो धार्मिक नगरियों का विकास तय माना जा रहा है। अयोध्या, मथुरा और काशी के लिए करीब चालीस हजार करोड़ रुपए के निवेश की परियोजनाएँ भी शामिल हैं और प्रदेश के अन्य धार्मिक आध्यात्मिक स्थलों के विकास का खाका भी खींच दिया गया है। और इसी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के जरिए यूपी की धार्मिक नगरियों को बदलने का काम यानी कि कायाकल्प किया जाएगा, लेकिन इसके साथ ही युवाओं को एक बड़ी सौगात भी आज सूबे के मुखिया सीएम योगी आदित्यनाथ के साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देते हुए नजर आने वाले हैं। इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुँच चुके हैं। इस कार्यक्रम की शुरुआत अब से थोड़ी देर बाद हो जाएगी। इसके साथ ही उद्योगपतियों के साथ संवाद स्थापित करेंगे, उनको संबोधित करेंगे। तो लगातार इस खबर पर हम नजर बनाए हुए हैं। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहिए Prime tv के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का संकल्प है कि देश का हर नागरिक पोषित, सशक्त और समर्थ बने। जब पूरा विश्व इस सदी की सबसे बड़ी महामारी कोविड 19 से जूझ रहा था, उस दौरान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का संचालन कर देश के गरीबों की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित की। इसी संवेदनशीलता को जारी रखते हुए आज 80 करोड़ से भी ज्यादा लोगों को मुफ्त अनाज दिया जा रहा है। सभी को अनाज, पोषित समाज।
अगर आप करना चाहते हैं अपने बिजनेस को प्रमोट, तो इसके लिए आपको चाहिए होगा एक सपोर्ट। बेहतर स्क्रिप्ट, शानदार ग्राफिक्स, बेहतर विजुअल दिखाएंगे कमाल। जानकारी पहुंचेगी जन जन तक। आपका काम करेगा धमाल। इन सभी चीजों के लिए अब ना हो परेशान। Brand promotion, motion designing and video editing, 2D और 3D animation, television telecasting, social media works, script writing जैसे कामों के लिए आज ही कांटेक्ट करें nine two six seven nine two five one eight six पर। इसी के साथ ही आप हमें जीमेल भी।